Hey guys welcome back to the channel और सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है एक और नए super cool awesome amazing insane Clash of Clans के एपिसोड में। और गाइस आज का वीडियो काफ़ी स्पेशल है क्योंकि हर बार CWL की तरह इस बार भी हम कुछ बेसेस लाए हैं आप लोगों के लिए। तो शुरू करेंगे टाउन हॉल टेन से। आज का वीडियो टाउन हॉल टेन का डेडिकेटेड वीडियो है और आने वाले टाइम में दूसरे टाउन हॉल्स को हम कवर करेंगे। तो गाइज ये वीडियोज़ मिस बिल्कुल मत करना, सब्सक्राइब कर लो फटाफट चैनल को और बेल आइकन प्रेस कर लो। उसी के साथ बिना देखे इस वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि श्योर हूं मैं जितने भी टाउन हॉल टेन प्लेयर्स हैं उनको ये बेस काफ़ी हेल्प करने वाला। अब एक दिक्कत क्या होती है पता है मेरे को, लास्ट वीडियोस में भी ये चीज़ जान के काफ़ी हैरानी हुई। मतलब ऐसे चीज़ों के ऊपर मैं कभी ज़्यादा गौर नहीं करता हूँ, बट फिर भी देखो होता क्या है, अब ये वीडियोस बहुत सारे लोग देख रहे होते हैं और उनमें से बहुत सारे लोग जो है वो टाउन हॉल टेन होते हैं। और अगर मैं एक बेस शेयर करूं तो हो सकता है कि बहुत लोग कॉमन बेस यूज़ करना शुरू कर दो, तो ऐसे में आउटपुट क्या निकलता है I have no idea. आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में जाके बताना कि आप लोगों को क्या लगता है कि सारे अगर मल्टीपल लोग एक ही बेस कॉपी करना शुरू कर दे तो कोई दिक्कत आती है या नहीं आती है। बाय द वे सबसे पहले एक चीज़ गाइज मैं मेंशन करना चाहूँगा कि अगर आप मेरे को सपोर्ट करना चाहते हो तो एक चुम्मा सपोर्ट मैं आपसे हमेशा मांगता हूँ कि गेम में जाके, शॉप में जाके please and please code ADDA डालना बिल्कुल मत भूलना। ये आपका बहुत बड़ा सपोर्ट है मेरे लिए जो मेरे को और आगे बढ़ाएगा और आगे लेके जाएगा। तो गाइज ये चुम्मा सपोर्ट ज़रूर डालना। तो सबसे पहले बेस के बारे में बात करें, स्क्रीन में आपको बेस दिख रहा होगा, link in the description. But एक चीज़ है, ये बेस लेके और डिस्क्रिप्शन का लिंक कॉपी करके आप भागो मत प्लीज़, क्योंकि एक चीज़ आपको जाननी पड़ेगी कि ये बेस डिफेंड कैसा कर रहा है। और मैं आपको कुछ अटैक शो करना चाहूँगा, प्लीज़ गाइज वीडियो के लास्ट तक बने रहो, इन अटैक्स को एंजॉय करो, कैसे ये बेस डिफेंड करता है और क्या सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है मैं आपको बता रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं अटैक से। So here we go guys, आप देख सकते हो फर्स्ट अटैक यहाँ पे शुरू हो चुका है और यहाँ पे पेका बो बैट यूज़ किया गया। आपको पता है पेका बो बैट कितना ओपी आर्मी है और टाउन हॉल टेन में डिफेंड करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है पेका बो बैट से। बट आप यहाँ पे देख पाओगे कि कैसे ये बेस जो है वो पेका बो बैट को डिफेंड करता है। यहाँ पे कॉम्बिनेशंस में यूज हुए हैं चार पेका, दस बॉलर्स, हीरोज तो हैं ही, उसी के साथ पांच बैट स्पेल्स हैं और उसी के साथ दो फ्री स्पेल्स। क्वीन यहाँ पे वॉक करनी शुरू हो चुकी है, आप देख सकते हो गाइज फोर्टी लेवल की मैक्स क्वीन है, मतलब यहाँ पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है कि इसकी हीरोज लो लेवल के थे या फिर कुछ भी। बॉलर एक यूज़ किया गया है तो सेट द फनल, ताकि क्वीन जो है वो घूम ना जाए, जिस साइड पाथ होनी चाहिए उसी साइड क्वीन जो है वो पाथ हो। फर्स्ट रेज यहाँ पे यूज़ किया गया और आप एक चीज़ नोटिस करोगे गाइस, यहाँ पे ग्राउंड एक्सपोज यूज़ करे गए हैं। तो बहुत लोग सोच रहे होंगे कि भाई फिर एयर अटैक्स में प्रॉब्लम होगा। आने वाले टाइम पे मैं आपको एयर अटैक्स भी दिखाऊंगा इस बेस में कैसे डिफेंड किया गया है। बट एक चीज़ प्लीज़ यार, एक चीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन में दिखना नहीं चाहिए कि भाई ये बेस मैं आराम से थ्री स्टार कर लूँगा या फिर ये बेस ये है, ये बेस वो है। आप यूज़ करो, रिजल्ट्स देखो और उसके बाद डिसाइड करना कि क्या है या नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्वीन वॉल ब्रेक करने में पड़ी हुई है और सारे पेका और बॉलर्स ड्रॉप हो चुके हैं और कुछ वेलकरीज निकल रहे हैं यहाँ पे सीसी से।
विच इज़ क्रेजी. और मल्टी इन्फर्नो को डायरेक्टली टारगेट किया जा रहा है। यहाँ पे एक चीज़ गलती ये है कि क्वीन की एबिलिटी पहले यूज़ हो चुकी है, तो यहाँ पे हमें क्वीन की एबिलिटी देखने को नहीं मिलेगी। बॉलर्स जो है वो काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, पेकास जो है वो कोर में जाने की कोशिश कर रहे हैं और clan castle, defensive clan castle से एक गोलम निकला है। दिस इज इंटरेस्टिंग. मतलब गोलम डिफेंसिव क्लैन कासल में टाउन हॉल टेन पे हम काफ़ी कम देखते हैं, बट यहाँ पे गोलम देखने को मिला। तो पेकास जो है वो काफ़ी स्लो हो गए हैं क्योंकि गोलम जो है वो लॉक हो चुका है पेकास के ऊपर। बट बॉलर्स जो हैं वो और पेका सारे मिलके बहुत जल्दी से निकालने की कोशिश कर रहे हैं, बट बहुत कम हिट पॉइंट बचे हैं। सारे पेका स्प्लैश में डैमेज लिए और आपको पता है गोलम का जो डेथ डैमेज होता है वो भी स्प्लैश में अच्छा खासा डैमेज देता है। बम टार, विजर्ड टार, सो पेका को काफ़ी दिक्कत हो रही है और जो हीलर्स हैं वो शिफ्ट ही नहीं हुए हैं यहाँ पे पेकाज के ऊपर। फाइनली यहाँ पे बैट स्पेल्स को देखा जा रहा है, यहाँ पे विजर्ड टार को फ्रीज कर दिया गया और सारे जो फ्री स्पेल्स है वो यहाँ पे खर्च हो चुके हैं और बैट्स की क्वांटिटी जो है वो काफ़ी कम रह गई है। इवेंचुअली सारे बैट्स भी मर गए यहाँ पे, तो बहुत बड़ा दिक्कत हो गया। और ये बेस ने काफ़ी अच्छा यहाँ पे एक डिफेंस स्कोर किया। आप देख सकते हो फास्ट फॉरवर्ड भी अगर मैं करूँ तो भी ज़्यादा कुछ यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो ये फर्स्ट अटैक था जो इस बेस ने बहुत स्ट्रांगली डिफेंड किया। अब मैं आपको ले चलता हूँ सेकंड अटैक की तरफ। ओके सो गाइज, अब जो हमें अटैक देखने को मिल रहा है वो ड्रैग बैट स्ट्रेटजी। आप देख सकते हो किंग को ड्रॉप कर दिया गया विद बेबी ड्रैगन और बेबी ड्रैगन और किंग मिलकर कुछ बिल्डिंग्स क्लियर करेगा। मीनवाइल यहाँ पे बैट स्पेल्स यूज़ करे जा रहे हैं विद ड्रैगन्स, नाइन ड्रैगन्स यहाँ पे यूज़ करे जा रहे हैं। क्वीन को अभी तक यूज़ किया नहीं गया है। और जैसे कि आपको पता है मैक्सिमम जो ई स्पोर्ट्स के टूर्नामेंट्स होते हैं टाउन हॉल टेन पे, वहाँ पे नो सीज अटैक्स होते हैं, तो यहाँ पे भी नो सीज अटैक आपको देखने को मिलेगा। मीनवाइल किंग यहाँ पे बहुत सारे बिल्डिंग्स को क्लियर कर रहा है, वॉल ब्रेकर्स ड्रॉप हो रहे हैं और ये मल्टी इन्फर्नो या फिर एयर डिफेंस को टारगेट किया जाएगा आई गेस की क्वीन से। अभी तक क्वीन ड्रॉप नहीं हुई है, वॉल ब्रेकर्स ने वॉल ओके ओपन कर दिया है और फाइनली क्वीन जो है वो ड्रॉप होकर शायद इन्फर्नो टावर को टारगेट करे। But inferno tower I don't think it queen target कर पाएगी कि क्वीन के रेंज से थोड़ा बाहर लग रहा है मेरे को। बट ये एयर डिफेंस जो है और ये विजर्ड टावर जो है वो क्वीन ज़रूर स्नाइप कर सकती है। देखते हैं क्या होता है। अभी फिलहाल क्वीन जो है वो गियर्ड कैनन पे लॉक्ड थी और उसके बाद क्वीन ने एयर डिफेंस निकाल लिया। यहाँ पे फाइनली विजर्ड टावर के ऊपर टारगेट कर रही है और विजर्ड टावर को भी यहाँ पे निकाल लिया जाएगा। एंड फाइनली एक आर्चर टावर को भी निकाल लिया गया है। तो काफ़ी सारा डिफेंस वैल्यू यहाँ पे मिला विद क्वीन और आई थिंक अब ड्रैगन्स को फाइनली ड्रॉप किया जाएगा। कहाँ से कर रहे हैं? Okay so multi inferno tower compartment में ड्रैगन्स को ड्रॉप कर दिया गया है। सारे ड्रैगन्स यहाँ पे ड्रॉप हो चुके हैं सिवाय एक। ओके, एक जो ड्रैगन था उसने साइड को ड्रॉप किया गया ताकि साइड के कुछ बिल्डिंग्स है वो भी क्लियर हो जाए, ताकि ड्रैगन्स जो है वो प्रॉपर पाथिंग में आगे बढ़ सके। तीन फ्रीज है, ये फ्रीज के स्पेल्स के जो यूजेज है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं क्योंकि आपको पता ही है बैट स्पेल्स जो है वो विजर्ड टावर के सामने बहुत ही कमज़ोर होते हैं और एक भी अगर डैमेज पड़ गया तो बहुत मुश्किल हो सकता है। ड्रैगन्स जो अभी तक बहुत सही काम कर रहे हैं, आप देख सकते हो गाइज कि ड्रैगन्स ने कोर में एंट्री ले ली है और काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। और एक्सबोस क्योंकि ग्राउंड है तो ड्रैगन्स को ज़्यादा दिक्कत नहीं आ रही है, तो ड्रैगन्स काफ़ी अच्छा जा रहे हैं। यहाँ पे सारे के सारे बैट स्पेल्स यहाँ पे ड्रॉप कर दिए गए हैं और बैट स्पेल्स जो है वो काफ़ी डोमिनेट कर रहे हैं। बट यहाँ पे विजर्ड टावर, ये विजर्ड टावर सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। विजर्ड टावर ने सारे ड्रैगन्स को यहाँ पर तो विजर्ड टावर ने यहाँ पे सारे बैट्स को ऑलमोस्ट खत्म कर दिया। आप देख सकते हो ये विजर्ड टावर एक बस एक फ्री स्पेल की पोजीशन जो थी वो थोड़ी पोजीशन तो चलिए ठीक थी बट टाइमिंग जो थी वो थोड़ी सी अर्ली थी, उसकी वजह से सारे बैट्स वहाँ पे मर गए। बट फिर भी अभी भी बहुत सारे ड्रैगन्स बचे हुए हैं और ये बेस को क्लीन अप करने के लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम भी है अभी 45 सेकंड्स के आसपास। बट टेस्ला टावर्स का डैमेज काफ़ी है और कुछ हाई हिट पॉइंट स्टोरेजेस हम देख सकते हैं बाहर के बिल्डिंग्स में यहाँ पे खड़े हुए हैं। और पफ्स जो है वो काफ़ी कम बचे हैं, मिनियंस भी एक ही बचा है तो यहाँ पे मुश्किल आ रही है। और ड्रैगन्स जो है वो काफ़ी स्लो हैं, तो आपको पता ही है उनका डैमेज काफ़ी अच्छा है बट वो काफ़ी स्लो है। तो ये अटैक जो है वो फाइनली 99% टू स्टार में अटक गया यहाँ पे आके। अब चलिए फटाफट एक और अटैक देख लेते हैं। सो फाइनली हम लास्ट अटैक पे आ चुके हैं और आप देख सकते हो गाइज यहाँ पे लालो हो रहा है, सुई लालो। तो यहाँ पे सेम पोजिशनिंग्स है जहाँ पे लास्ट अटैक हमने देखा था वहीं से किंग क्वीन को ड्रॉप किया गया है ऑलमोस्ट, और इस बार क्वीन को थोड़ा अर्ली ड्रॉप किया गया, लास्ट टाइम पे क्वीन को थोड़ा लेट ड्रॉप किया गया था। वॉल ब्रेकर्स यहाँ पे ड्रॉप कर चुके हैं। ओके, टेस्ट वॉल ब्रेकर वहाँ पे यूज़ नहीं किया गया और उसके चलते वॉल ब्रेकर फेल हमें यहाँ पे देखने को मिला। क्वीन अब मल्टी इन्फर्नो को टारगेट नहीं कर पाई अनफॉर्चुनेटली। किंग जो है वो अपनी एबिलिटी यूज़ कर चुका है और ये बहुत बड़ा एक <laughs> इंसिडेंट था जिसकी वजह से क्वीन जो है वो मल्टी इन्फर्नो को टारगेट नहीं कर पाई। अब क्वीन बाहर के एरिया में घूम के कुछ बाहर के डिफेंस को क्लियर कर रही है जो कि इतना इनफ नहीं है। क्वीन की एबिलिटी दो बची है बट इस एबिलिटी से क्वीन मल्टी इन्फर्नो तक पहुँच नहीं पाएगी। एयर डिफेंस निकल जाएगा शायद से, येस एयर डिफेंस निकल गया बट वो मल्टी इन्फर्नो जो बहुत इंपॉर्टेंट था वो नहीं निकल पाया। अब यहाँ पे देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि कहाँ से ड्रॉप होते हैं लालो पोर्शन के ट्रूप्स। अभी भी सारे के सारे नहीं, एक छोड़ के तीनों के तीनों एयर डिफेंस अभी भी इंटैक्ट हैं। यहाँ पे कुछ लून्स को ड्रॉप करा जा रहा है विद द हाउंड और बहुत सारे लून्स यूज़ किए जा रहे हैं। बट ये जो स्वीपर की पोजीशन है आप देख सकते हो, स्वीपर पॉइंट कर रहा है बिल्कुल लून्स की तरफ और काफ़ी ज़्यादा उनको पुश कर रहा है पीछे की तरफ। और सेंटर में क्वीन जो है वो भी सारे पप्स को बहुत जल्दी टेक डाउन कर रही है, लून्स के ऊपर लॉक्ड हो चुकी है और क्वीन जो है वो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत दे रही है इस अटैक में। आ, दो आपको पता ही होता है कि एनिमी क्वीन जो है वो हर अटैक पे प्रॉब्लम क्रिएट करती है, बट खास करके लावा लून में क्वीन जो है वो बहुत ज़्यादा डैमेज देती है। बट स्केलेटन स्पेल यूज़ करके यहाँ पे क्वीन को टारगेट किया गया और पप्स और स्केलेटन्स ने मिलकर क्वीन को लास्ट फाइनली निकाल लिया। बट यहाँ पे आप देख सकते हो गाइज लून्स की क्वांटिटी बहुत कम बची है। यहाँ पे फाइनली हील स्पेल का यूज़ किया गया बट इतना फायर पावर बचा नहीं था और इस बेस से यहाँ पे काफ़ी अच्छा डिफेंस किया with one star. So I hope guys कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप लोग मेरे को बताना कमेंट सेक्शन में कि आपको कितने और टाउन हॉल्स के बेसेस चाहिए होंगे, मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। और आप लोग प्लीज़ यार बेसेस को यूज़ कीजिए, दो एक वॉर में एक बार टेस्ट कीजिए और उसके बाद रिजल्ट्स देखिए। दो मेरे को पता है कि हर बेस में अटैक्स जो हैं वो डिफरेंट होते हैं और हर बेस को डिफेंड करना बहुत मुश्किल हो जाता है एक ही तरीके से बेस लेआउट से, बट फिर भी मैं कोशिश करूँगा आने वाले टाइम पर अलग अलग बेस के लेआउट सबसे शेयर करूँ। तब तक मिलता हूँ गाइज नेक्स्ट वीडियो में। चरण एज ऑलवेज गाइज, जय हिंद, बाय।